हम शुरू करने जा रहे हैं क्लास टेंथ का lesson first, a letter to God, first flight book से लिया हुआ ये लेसन है, इसको हम आज पढ़ेंगे, जिसका नाम है लेटर टू गॉड, भगवान के लिए एक पत्र। लेटर टू गॉड, भगवान को एक पत्र। इसको हम शुरू करते हैं। यहाँ पर स्टार्टिंग में कुछ लेटर्स के बारे में, पोस्ट कार्ड के बारे में बताया गया, किस तरीके से पहले पोस्ट कार्ड चलते थे, उसका चित्र यहाँ पर दिया है, तो उसको हम देख लेते हैं। और अब हम शुरू करेंगे पार्ट को। द हाउस, हाउस मीन्स घर। The house the only one in the entire valley. Valley मतलब होता है घाटी, पूरी घाटी में केवल एक ही घर। द एंटायर वैली, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है एंटायर वैली। एंटायर मतलब होता है पूरी, वैली मतलब घाटी। Set on the crest of low hill, crest, crest मतलब होता है एक ऊंची चोटी कहते हैं इसको। लो हिल मतलब एक छोटी सी पहाड़ी पर, ऊपरी हिस्से पर यहाँ पर लेखक का घर बना हुआ था। From this height, height, height means होता है ऊंचाई। One could see the river and the field of ripe corn dotted with flowers that always promised a good harvest. और उस ऊंचे स्थान पर बैठकर लेखक क्या करता है, अपनी फसल को देखता है। रिप कॉर्न, रिप कॉर्न मतलब होता है, कॉर्न मीन्स होता है मकई के दाने। मकई के दाने की क्या लगी होती है, फसल लगी होती है। रिप मतलब होते हैं पके, मतलब फसल हो चुकी है और फलने वाली है फसल। With the flowers that always promised, और उसमें क्या लगे हैं, फ्लावर्स, फूल भी लग चुके हैं। और वह प्रॉमिस कर रही है, प्रॉमिस करना वादा करना। अ गुड हार्वेस्ट, हार्वेस्ट मतलब होता है फसल, एक अच्छी फसल का वो वादा कर रही है। The only thing the earth need was a downpour, downpour at least shower. इस पूरी फसल को बस एक डाउनपोर चाहिए। डाउनपोर मतलब होता है बारिश या बौछार हो जाए, at least a shower, shower means बौछार, पानी की एक बौछार चाहिए उस फसल के लिए। Throughout the morning Lencho who knew his field intimately, Lencho, देखिए यहाँ पर लेंको दिया है। थ्रू आउट द मॉर्निंग, पूरी सुबह में लेंको, लेंको क्या है, इस कहानी का प्रमुख पात्र है जिसके बारे में पूरी कहानी चल रही है। तो Lencho who knew his field intimately, intimately मतलब होता है परिचित रूप से, वह अपनी पूरी फसल को, पूरे खेत को बहुत अच्छे से जानता था। Had done nothing else but see the sky towards the north east, वह खेत में खड़ा हुआ कुछ नहीं कर रहा था, बस see the sky towards the north east, और टूवर्ड्स मतलब होता है की ओर, नॉर्थ ईस्ट उत्तर पूर्व की ओर वह क्या करता है, आसमानों को देख रहा होता है। Now we are really going to get some water women, और वह कहता है शायद कुछ बारिश मिल सकती है हमें, मिल जाएगी। वुमेन, वह एक महिला से बोलता है। The women who was preparing supper, और उसी समय जब वह बोलता है उस समय महिला क्या कर रही होती है, प्रिपेयरिंग सपर। सपर मतलब होता है शाम का भोजन, शाम को जो भोजन या हल्का फुल्का नाश्ता लिया जाता है उसको सपर कहा जाता है। रिप्लाइड यस, हाँ बिल्कुल बारिश हो सकती है, गॉड विलिंग, भगवान की इच्छा है ऐसी, भगवान की इच्छा रही तो ऐसा हो जाएगा। The older boy were working in the field. वहाँ पर एक ओल्डर बॉय था, एक बड़ा लड़का था उनका, जो कि खेत में काम कर रहा था। While the smaller ones, smaller मतलब छोटा, और उस बड़े से एक छोटा लड़का भी था, ones were playing near the house, और वह क्या कर रहा था, घर के पास में ही खेल रहा था। Until the women called them come for dinner, इसके पहले कि सब महिला ने कहा कि सब लोग आ जाओ और डिनर कर लो। डिनर मतलब होता है रात का भोजन। It was during the meal that just is, और यह शाम का समय था और सबके भोजन का समय हो चुका था। Lencho had predicted big drops of rain begin to fall. Lencho had predict, predict मतलब होता है अनुमान लगाना, अंदेशा लगाना। तो उसने अंदेशा लगा लिया था, अंदाज़ा लगा लिया था, big drops of rain begin to fall, पानी की क्या गिरने लगती हैं, बड़ी बड़ी बूंदें गिरने लगती हैं। In the north east huge mountains of clouds could be seen approaching, और उत्तर पूर्व से बड़े बड़े बादल, विशाल बादल पहाड़ों की ओर से आ रहे थे। The air was fresh, हवा कैसी थी, फ्रेश थी, फ्रेश मतलब ताज़ा, एंड स्वीट, बड़ी ही मीठी और मधुर हवा बह रही थी। The man went out of no other reason than to have the pleasure of feeling the rain on his body. और वह लेंको खेत में खड़े होकर, बाहर खड़ा होकर सिर्फ मौसम को देख ही नहीं रहा था, बल्कि साथ ही वह उस मौसम का आनंद लेना चाहता, feeling of rain on his body, और साथ ही बारिश को अपने शरीर पर महसूस करना चाहता था। And when he return he exclaim, और जैसे ही वह वापस आता है तो एक्सक्लेम करता। एक्सक्लेम करना मतलब बोलना, कहना। These are not rain drops falling from the sky, ये सिर्फ बूंदें नहीं हैं जो आसमान से गिर, गिर रही हैं, बल्कि दे आर न्यू कॉइन्स, बल्कि ये क्या है, कॉइन्स हैं। कॉइन्स मतलब क्या होता है, सिक्के। कॉइन्स मीन्स सिक्के, जैसे कि हमारे रुपए के सिक्के होते हैं उस तरीके से सिक्के हैं। The big drops are ten cent pieces and little ones are five. जो बड़ी बड़ी बूंदें हैं वो ten cent, ten cent pieces मतलब दस पैसे, अपन यहाँ पर दस पैसे कह सकते हैं इनको। और जो छोटी बूंदें हैं वो क्या है, फाइव, फाइव सेंटेंसेस की बूंदें हैं। मतलब यहाँ पर सिक्कों के बारे में बताया गया है कि जो बड़ी बूंदें वो बड़े दस पैसे के सिक्के के बराबर हैं और छोटी बूंदें पाँच पैसे के सिक्के के बराबर हैं। With a satisfied expression, he regarded the field of ripe corn with its flower. और वह सेटिस्फाइड है, संतुष्ट है, संतुष्टि के भाव से वह कहता है, मानता है कि field ripe corn with its flower, कि खेतों में अच्छी फल फसल लगी हुई है। Draped and curtain of rain, और बारिश गिरती है तो एक पर्दा सा बिछ जाता है, कर्टेन मतलब पर्दा, एक बारिश का पर्दा सा बिछ जाता है। बट सडनली, लेकिन बारिश तो हुई, लेकिन सडनली, सडनली मतलब होता है अचानक, बारिश के साथ साथ अचानक strong wind begin to blow. Strong, strong मतलब होता है बहुत ही तेज बार हवाएं चलने लगती हैं, बिगिन टू ब्लो बहने लगती हैं। Along with the rain very large hailstone, साथ ही साथ हवा के साथ साथ क्या आ जाते हैं, हेल स्टोन। हेल स्टोन मतलब होता है बर्फ के गोले, मतलब ओले गिरना, हेल स्टोन मतलब ओले। बिगिन टू फॉल गिरने लगते हैं। These truly did resemble new silver coin, ये भी नए नए कॉइन्स के समान ही लग रहे थे, सिक्कों के समान लग रहे थे। लेकिन the boys exposing themselves to the rain run out to collect the frozen balls.
और जब वो बर्फ़ के छोटे छोटे गोले गिरते हैं तो जो बच्चा होता है वो क्या करता है, बारिश बाहर जाकर उन फ्रोजन पर्ल्स, फ्रोजन पर्ल्स मतलब होता है फ्रॉज मीन्स जमे हुए, पर्ल्स मीन्स मोती, मोतियों के समान उस बर्फ़ को इकट्ठा करने लगता है। It's really getting bad now, अब बहुत ही बुरा होने वाला है। एक्सक्लेम द मैन, ऐसा वह व्यक्ति बोलता है। I hope it pass quickly, मुझे आशा है कि जल्दी से गुजर जाए। It did not pass quickly, लेकिन वह बर्फबारी या ओले बहुत जल्दी नहीं गुजरे। For an hour the hail rain on the house, और लगभग एक घंटे में जो हेल थे, जो ओले थे, रेन बारिश की तूफान था, वो पूरे घर पर, गार्डन बगीचे में, हिल साइड पहाड़ी पर, कॉर्नफील्ड फसल में, एंड the whole valley और पूरी घाटी पर। द फील्ड वाज वाइट, कैसी हो जाता है पूरा खेत, सफ़ेद हो जाता है। As he if covered with salt, ऐसा लग रहा होता है कि मानो नमक बिछ गया हो पूरे खेत में। Not a leaf remain on the trees, वृक्षों पर एक पत्ता भी नहीं बचता है। The corn was totally destroyed, जो कॉर्न होती है, फसल होती है, मक्के की फसल पूरी बर्बाद हो जाती है। डिस्ट्रॉय मीन्स होता है बर्बाद हो जाना। The flowers were gone from the plants, जो फूल थे वह पौधों से जा चुके थे। Lencho soul was filled with sadness, और इस फसल की बर्बादी के कारण लेंको की जो आत्मा रहती है वह दुख से भर जाती है। When the storm had passed, जैसे ही तूफान निकल जाता है, he stood in the middle of the field and said to his sons, और वह खेत के बीच में खड़ा होकर बोलता है अपने पुत्र से, a plague of locusts. Locusts मतलब होता है यहाँ पर टिड्डियाँ, लॉक्टस मीन्स टिड्डियाँ होती हैं, टिड्डियों की एक समूह आता है और पूरी फसल को चौपट कर देता है, लेकिन वो उतनी बर्बादी नहीं करता है जितना, जितनी बर्बादी किसने कर दी है, इस ओलों ने की है, बारिश ने की है। The hail have left more than this, वह कहता है लेंको कि जो टिड्डियाँ होती हैं वो तो थोड़ा बहुत छोड़ ही जाती हैं, लेकिन the hail has left nothing, लेकिन इस हेल ने, इस तूफान ने, इस बारिश ने कुछ भी नहीं छोड़ा है। This year we will have no corn, हमारे पास कोई भी कॉर्न नहीं होगा, कोई भी दाना नहीं होगा, अनाज नहीं होगा हमारे पास। That night was a sorrowful one, वह पूरी रात बहुत ही दुखी रहा, पूरी रात उसकी दुखपूर्ण व्यतीत हुई। All our work for nothing, हमारा पूरी मेहनत कुछ नहीं रही। There is no one who can help us, कोई नहीं है जो हमारी सहायता कर सके। We shall go hungry this year, हमें इस साल क्या रहना होगा, भूखा रहना होगा। But in the heart of all who lived in that solitary house in the middle of the valley, उस दिन उसका हृदय अकेला था, सुनसान था। House of middle of the valley, पूरी घाटी में वह अकेला उदास बैठा हुआ था। There was a single hope, उसके मन में केवल एक ही आशा थी, हेल्प फ्रॉम गॉड, कि भगवान क्या करेंगे, उसकी सहायता करेंगे। डोंट बी अपसेट, ज़्यादा निराश मत हो।
Even though this seems like a total loss, लगता है कि फसल पूरी बर्बाद हो चुकी है, नुकसान हो चुका है, लेकिन याद रखो, no one dies for hunger, लेकिन कोई भी व्यक्ति भूख से नहीं मरता है। That's what they say, no one dies for hunger. हाँ, ऐसा कह सकते हैं कि कोई भूख से नहीं मरता है। ऑल थ्रू द नाइट, पूरी रात, Lencho's thought only of his one hope, the help of God. पूरी रात उसके मन में केवल एक ही विचार चला, द हेल्प ऑफ गॉड, कि कौन मदद करेगा उसकी, भगवान उसकी मदद करेंगे। वोज आइज, उसकी आँखें, as he has been instructed, ऐसा लग रहा था जैसे उसको कोई निर्देश दे रहा हो। See everything even what is deep in one's conscience, ऐसा लग रहा था जैसे उसकी अंतरात्मा गहराई से उसको कुछ पुकार रही हो, कुछ कह रही हो। Lencho was an ox of a man. Lencho एक जानवर बन गया था, एक बैल बन गया था अपने खेतों में काम करते करते। But still he knew how to write. लेकिन इन सब विचारों के दौरान उसके मन में एक और विचार चल रहा था कि how to right, कि वह कैसे लिखेगा। द फॉलोइंग संडे, अगले दिन संडे को, रविवार को, एट डे ब्रेक, डे ब्रेक मतलब होता है सुबह का समय, सुबह का समय या प्रभात कह सकते हैं, भोर का समय। He begin to write a letter which he himself would carry to town, जिस पत्र को वह खुद स्वयं टाउन ले जाने वाला था, टाउन मीन्स कस्बे या शहर ले जाने वाला था। And place in the mail, और जिस पत्र को क्या करेगा, मेल करेगा, मतलब पोस्ट ऑफिस में पोस्ट कर देगा। It was nothing less than a letter to God, और वह पत्र किसी और के लिए नहीं बल्कि भगवान के लिए पत्र लिखेगा वो। God, he write, if you don't help me, उसने लिखा भगवान यदि आप मेरी सहायता नहीं करते हैं, my family and I will go hungry this year, तो मैं और मेरा परिवार इस बार भूखे रहेंगे। I need a hundred pesos in order to sow my field, मुझे आप सौ रुपये भेजें ताकि मैं फिर से फसल को उगा सकूँ। And live until the crops comes, और मैं रह सकूँ जब तक कि मेरी फसल फिर से उग नहीं आती है। बिकॉज द हेल स्टॉर्म, क्योंकि ओलों ने मेरी फसल को बर्बाद कर दिया है। ही रोट, उसने लिखा, to God on the envelope, envelope मतलब होता है लिफाफा, एनवलप के ऊपर उनने लिखा टू गॉड, ये एड्रेस लिखा, भगवान के नाम का एड्रेस लिखा पते उस पर, लिफाफे पर। Put the letter inside and still trouble, उसने उस पत्र को उस लिफाफे में रखा, स्टिल ट्रबल, अभी भी लेकिन मन में कुछ, आ, परेशानियाँ थीं उसके। वेंट टू टाउन, और वह शहर पहुँचा। At the post office, post office पहुंचकर he place the stamp on the letter and dropped into the mail box, उसने उस पत्र के ऊपर टिकट चिपकाए और साथ ही साथ, आ, पोस्ट ऑफिस के उस मेल बॉक्स में, डिब्बे में उसको, आ, पत्र को डाल दिया। One of the employees who was postman, वहाँ पर एक कर्मचारी जो कि था पोस्टमैन था, and also help the post office, went to his boss, वह उस पत्र को ले जाकर किसके पास पहुँचा, बॉस के पास पहुँचा, मतलब पोस्ट ऑफिस के पोस्ट मास्टर के पास पहुँचा। एंड लाफिंग हार्टेडली, और वह जोर जोर से हंसने लगते हैं। And showed him to the letter to God, यह देखकर कि यह पत्र किसको लिखा गया है, भगवान को लिखा गया है। Never in his career a postman had he knew the address, क्योंकि उन्होंने अपने पूरे जीवन की नौकरी में कभी भी ऐस-, ऐसा पता लिखा नहीं देखा था, इसलिए उनको यह देखकर आश्चर्य होता है। The post master a fat amiable, जो पोस्ट मास्टर होता है वह एक होता है फेट, फेट मतलब मोटा, एमिएबल एक सज्जन पुरुष होता है। Fellow also broke out laughing but almost immediately he turn serious. लेकिन हँसते हँसते अचानक वह क्या हो जाते हैं, सीरियस हो जाते हैं, गंभीर हो जाते हैं। And tapping the letter on his desk, और पत्र को डेस्क पर रख देते हैं। कमेंटेड, और बोलते हैं, what's faith, I wish I had the faith of man who wrote this letter starting up a correspondence with God. और वह बात करते हैं कितना विश्वास है, मेरी इच्छा है यह विश्वास उस व्यक्ति का भगवान के ऊपर बना रहे, इसलिए हमें क्या करना होगा, हमें यह पत्राचार शुरू करना होगा। Starting up a correspondence, correspondence means पत्राचार, विथ गॉड, भगवान के ऊपर इतना विश्वास है तो निश्चित ही हमें उसके लिए यह करना होगा ताकि उसका विश्वास बना रहे। So in order not to shake the writer's faith in God, तो उन्होंने सोचा कि उस व्यक्ति का विश्वास पर बन-, भगवान पर विश्वास बना रहे, इसलिए the post master came up with an idea. तो पोस्ट मास्टर के, अ, मस्तिष्क में क्या आया, एक विचार आया, आंसर द लेटर, कि उस पत्र का क्या करें हम, जवाब दें। But when he opened it, लेकिन जब उन्होंने खोला उसको तो देखा it was evident that to answer it needed something more than goodwill. लेकिन जब उन्होंने देखा कि इसमें भगवान से कोई विशेष या दुआ नहीं मांगी गई है, बल्कि but he stuck in his resolution, बल्कि उसने अपनी समस्या का समाधान मांगा है। ही आस्क्ड फॉर मनी, और समस्या के समाधान में उसने मांगा है, पैसे मांगे हैं उस पत्र में। एम्प्लॉयज, देखिए asked for money, resolution means होता है समाधान। तो उस व्यक्ति ने क्या किया, भगवान से अपनी समस्या का समाधान मांगा है और उससे पैसे मांगे हैं। He asked for money for his employees. तो देखिए उसने क्या किया कि अपने साथी, अ, कर्मचारियों से और उसने खुद अपने हिस्से की सैलरी का, and several friends of his were obliged to give something for act of charity. उन सबने पैसे इकट्ठा किए और एक चैरिटी के माध्यम से, चैरिटी मतलब होता है दान देने के माध्यम से, दान के रूप में उन्होंने पैसे इकट्ठे किए और उस व्यक्ति को वापस भेजने का निश्चय किया। It was impossible for him to gather together the hundred pesos, लेकिन उन सब कर्मचारियों के पास असंभव हो गया था कि वह सौ पैसे इकट्ठा कर पाए। So he was able to send the farmers only little more than half. तो उनने जितनी कोशिश की उन्होंने आधे से कुछ ज़्यादा हिस्सा पैसे के उसको भेजे। He put the money in an envelope. उन्होंने क्या किया, उन पैसों को एनवलप में एक लिफाफे में रखकर एड्रेस टू लेंको, और लेंको का पता डालकर, and with a letter containing only a single word, और उस पते के ऊपर लिख दिया गॉड, कि ये प-, पैसे किसकी तरफ से आए हैं, भगवान की तरफ से आए हैं।
अगले दिन the following Sunday Lencho came up a bit earlier, Lencho बहुत जल्दी आ जाता है। देन यूजुअल टू आस्क, और यह वह पूछता है, there was a letter for him, कि क्या उसके लिए कोई पत्र है। इट वाज द पोस्टमैन, वह पोस्टमैन था, himself who handed the letter to him while the postmaster, और वह सब जो कर्मचारी थे वे भी उस एक्ट को, वो पैसे देने के लिए अनुभव करना चाहते थे। Experiencing the contentment of man who has perform a good deed, और वह महसूस करना चाहते थे उस perform a good deed. Good deed मतलब होता है कर्म, एक अच्छा कर्म करने के लिए। कंटेनमेंट मतलब होता है संतोष, एक्सपीरियंस मतलब अनुभव। वे अनुभव करना चाह रहे थे उस भावना को, दान करने की भावना को, उस व्यक्ति को देखना चाहते थे जो इसका भगवान के ऊपर बहुत भरोसा था। Looked on from his office. Lencho showed not to slightest surprise, लेकिन लेंको को स्लाइटेस्ट, स्लाइटेस्ट मतलब होता है थोड़ा सा भी, सरप्राइज आश्चर्य नहीं हुआ। ऑन सीइंग द मनी, पैसे देखकर। सच वाज हिज कॉन्फिडेंस, देखिए कितना आत्मविश्वास था उसको भगवान के ऊपर। कॉन्फिडेंस मतलब मीन्स आत्मविश्वास। But he become angry when he counted the money, लेकिन कुछ ही देर में वह गुस्सा हो जाता है जब वह उस पत्र को देखता है। God could not have made a mistake, और सोचता है कि भगवान कभी भी गलती नहीं कर सकते हैं। Nor could he have denied Lencho's, और साथ ही साथ वह लेंको को डिनाइड, डिनाइड मीन्स अस्वीकार, लेंको की दुआ को अस्वीकार भी नहीं कर सकते हैं। Lencho what he had requested, जो लेंको ने उनसे निवेदन किया था। इमीडिएटली, तुरंत, Lencho went up to the window to ask the paper and ink. Lencho तुरंत पोस्ट ऑफिस की डेस्क पर जाता है, वहाँ पर पेपर और इंक लाता है ऑन पब्लिक राइटिंग टेबल, और वहीं पर जो रखी हुई टेबल होती है उस पर पत्र लिखता है। ही स्टार्ट टू राइट, और वह लिखना शुरू करता है। With much wrinkling of his brow, wrinkling मतलब होता है भौहें चढ़ाकर, अपनी आंखों की जो भौहें होती हैं उनको चढ़ाकर लिखता है। Caused by the effort he had to make express his ideas. When he finished, he went to a window, और कुछ प्रयास करने के बाद पत्र लिखता है और, अ, पोस्ट ऑफिस की विंडो, विंडो मीन्स खिड़की पर पहुंचता है। बाय अ स्टैम्प, वहाँ से एक पत्र खरीदता है। स्टैम्प, सॉरी, स्टैम्प मीन्स होता है, अ, टिकट, टिकट चिपकाता है उसके ऊपर। With he licked and then fix it, lips मतलब होता है, अ, चिपकाने के लिए कोई गोंद नहीं होगी तो शायद उसने अपने थूक से, जीभ की से टच करके उसको चिपका देता है। Affix to and the envelope with the blow of his fist, blow of fist means होता है अपनी मुट्ठी से ठोक कर उसको चिपका देता है। Moment the letter fell into the mail box, और फिर उस पत्र को फिर से मेल बॉक्स में डाल देता है। The post master went to open it, अब पोस्ट मास्टर जाकर उसको खोलता है और देखता है गॉड, और उसमें लिखा होता है भगवान, of the money that I asked for, जो पैसे मैंने आपसे मांगे थे, ओनली सेवेंटी पीसोस रीच्ड मी, उस, उसमें से मुझे सत्तर पैसे ही पहुंचे हैं।
Send me the rest, कृपया कर मुझे बाकी का, बाकी के पैसे भी भेज दें। Since I need it very much, क्योंकि मुझे उनकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। But don't send it to the through the mail, लेकिन भगवान इस पोस्ट ऑफिस के माध्यम से मत भेजना, क्योंकि the post office employees are the bunch of crooks, क्योंकि जो पोस्ट ऑफिस के कर्मा कर्मचारी हैं, बंच, बंच मतलब समूह, कर्मचारी हैं, ऑफ क्रुक्स, क्रुक्स मतलब चोर हैं। पोस्ट ऑफिस से आप पैसे नहीं भेजना। इस तरीके से क्या होता है, ये हमारा लेसन ख़त्म हो जाता है। तो इस कहानी में लेंको क्या करता है, एक पत्र लिखता है भगवान के लिए जिसमें सौ पैसे मांगे गए थे, लेकिन पोस्ट ऑफिस के कर्मचारियों ने उस विश्वास को देखते हुए कुछ पैसे इकट्ठा कर सत्तर पीसों से इकट्ठे करके उस लिफाफे में रख के उसके भेज देता है, ताकि उसका विश्वास भगवान के ऊपर बना रहे। लेकिन जब वह देखता है और देखता है कि इसमें सत्तर पैसे निकले हैं, तो उसे लगता है शायद ये पैसे किसने चुरा लिए हैं, पोस्ट ऑफिस के कर्मचारी ने चुरा लिए। इसलिए वह कहता है भगवान पोस्ट ऑफिस के थ्रू मत भेजना, ये कर्मचारी सब कैसे हैं, चोर हैं, जबकि पैसे उन्हीं ने भेजे होते हैं। धन्यवाद। इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और कमेंट करें। सब्सक्राइब कर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.